Student, welcome to BRAINCHILD IAS ACADEMY. जैसा कि आपको पता है कि सिक्सटी सेवेंथ BPSC का मेंस का एग्जामिनेशन स्टार्ट हो चुका है। आज GS paper 1 और GS paper 2 का एग्जामिनेशन था, तो आ, हम यहाँ पे GS paper 1 के क्वेश्चंस को डिस्कस करेंगे कि GS paper 1 में कौन-कौन से क्वेश्चन पूछे गए हैं। तो यहाँ आप देख सकते हैं आ, जो फर्स्ट क्वेश्चन है, first question is discuss the factors responsible for the formation of the Indian National Congress. What were the British policies towards early nationalists, है ना। ये हिस्ट्री से क्वेश्चन है। हिस्ट्री से इस तरह का डायरेक्ट क्वेश्चन फर्स्ट टाइम इस तरह से डायरेक्ट क्वेश्चन देखा जा रहा है, है ना। मॉडर्न हिस्ट्री से या तो कल्चर से रहता था या तो गांधी नेहरू टैगोर से क्वेश्चन पूछा जाता था, लेकिन इस तरह से डायरेक्ट क्वेश्चन पूछना, है ना, इंडियन नेशनल कांग्रेस के बारे में ये फर्स्ट टाइम हमें दिख रहा है। तो ये पहला क्वेश्चन है कि भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस की स्थापना के लिए उत्तरदायी कारकों का उल्लेख कीजिए। काफ़ी आसान क्वेश्चन है, है ना। और एनसीईआरटी आप अगर पढ़ते हैं एलेवेंथ क्लास की मॉडर्न हिस्ट्री की, तो वहाँ पे आपको ये आंसर मिल जाएगा। प्रारंभिक राष्ट्रवादियों के प्रति ब्रिटिश नीतियों की चर्चा कीजिए, है ना। What were the British policies towards early nationalist, तो ये भी क्वेश्चन आपको एनसीईआरटी में कहीं ना कहीं आ, आपको इसका आंसर प्राप्त हो जाएगा वहाँ से। सेकंड क्वेश्चन है, trace the course of expansion of western and technical education in Bihar between 1857 to 1947। ये एक्सपेक्टेड क्वेश्चन है। वेस्टर्न एंड टेक्निकल एजुकेशन जो बिहार में जो इसका एक्सपेंशन हुआ है, है ना, बिहार में जो पाश्चात्य एवं तकनीकी शिक्षा का विस्तार हुआ है, उसके क्रम को अनुरेखित कीजिए, है ना, उसको बताना है। ये क्वेश्चन पहले भी आ चुका है, है ना, प्रीवियस ईयर क्वेश्चन में। नेक्स्ट जो क्वेश्चन है, थर्ड क्वेश्चन, वो critically analyse the factors responsible for the emergence of Gandhi ji as an eminent nationalist leader, है ना। गांधी नेहरू टैगोर करके एक सिलेबस का पार्ट है, वहाँ से ये क्वेश्चन आया है। और एक स्पेक्ट्रम की बुक आती है गांधी नेहरू टैगोर पे, वो बुक आप पढ़ सकते हैं, उस बुक से ये क्वेश्चन आपको मिल जाएगा, है ना। Write an essay on the quit India movement, ये भी काफ़ी एक्सपेक्टेड क्वेश्चन है। क्विट इंडिया मूवमेंट से पहले भी क्वेश्चन आ चुका है। What was it a spontaneous movement, ये बताना है कि क्या भारत छोड़ो आंदोलन, एक निबंध लिखना है, क्या यह एक अनायास ही होने वाला आंदोलन था, है ना। तो इसके बारे में आपको किसी भी किताब में, स्पेक्ट्रम की किताब में आपको ये क्वेश्चन मिल जाएगा।
Describe the chief characteristic of Mauryan art, है ना। तो इस बार मौर्यन आर्ट से पूछा गया है, है ना। हर साल अल्टरनेट करके क्वेश्चन आता है, कभी पाला आर्ट्स कभी मौर्यन आर्ट्स, है ना। तो तीन चार आर्ट्स हैं, मौर्यन आर्ट, पाला आर्ट, है ना, मधुबनी पेंटिंग। इससे कहीं ना कहीं जो अल्टरनेट करके क्वेश्चन पूछा जा सकता है। तो इस बार भी मौर्यन आर्ट से पूछा है। फिर write short notes on any two of the following, इस टाइप के क्वेश्चन इंट्रोड्यूस किया गया है, है ना। तो शॉर्ट नोट्स में देखिए संथाल अपराइजिंग, है ना, काफ़ी फेमस क्वेश्चन है। चंपारण सत्याग्रह, ये दो आप आराम से इसको आ, लिख सकते थे। तीसरा है Rabindranath Tagore contribution to the freedom movement, है ना। तो ये इसमें से दो क्वेश्चन आप आराम से शॉर्ट नोट्स बना सकते हैं। अगर हम आ, आगे बात करें, ये सेक्शन वन की बात है, है ना। सेक्शन टू को अगर देखें तो सेवेंथ नंबर का जो क्वेश्चन है वो है discuss the origin, membership, development and objective of Quad, what is its significance for India. ये एक्सपेक्टेड क्वेश्चन था क्वाड से, है ना, क्योंकि क्वाड में फोर कंट्री है, India, USA, Australia and Japan, है ना। तो क्वाड कहीं ना कहीं न्यूज़ में था, करंट अफेयर्स में था, और ये एक्सपेक्टेड था कि इस पर क्वेश्चन आ सकता है, है ना। तो इसे क्वेश्चन आया है। अगर एट नंबर के क्वेश्चन देखें तो अग्निपथ, जो अग्निपथ योजना लाई गई थी गवर्नमेंट के द्वारा, उससे एक्सपेक्टेड था कि ये क्वेश्चन पूछा जा सकता है। तो Agnipath is a path toward development और डिस्ट्रक्शन, है ना। ये डिस्ट्रक्शन की बात क्यों आ रही है? क्योंकि इसके खिलाफ विद्रोह हुआ था, है ना, इसके खिलाफ विद्रोह हुआ था और ये चार साल का है। तो इस पर आपको बताना है कि विकास की तरफ है या विनाश की तरफ है, है ना, ये आप पे इस पर टिप्पणी करनी है। नेक्स्ट जो क्वेश्चन है वो है discuss the concept of one nation one election. ये भी काफ़ी न्यूज़ में डिस्कशन में रहा है, तो ये भी एक्सपेक्टेड क्वेश्चन था आने का। In Indian context and give your argument for and against, ये भी बहुत ही सिंपल क्वेश्चन है। तो करंट अफेयर्स अफेयर से इस बार काफ़ी सिंपल और एक्सपेक्टेड क्वेश्चन पूछे गए हैं। नेक्स्ट जो क्वेश्चन है what is the root cause of war between Russia and Ukraine, ये भी बहुत ही एक्सपेक्टेड क्वेश्चन है। मैंने प्रेडिक्ट किया था कुछ क्वेश्चन को, आप आ, इस वीडियो यूट्यूब पे वीडियो आप देख सकते हैं, मैंने कुछ प्रेडिक्ट किया था टॉपिक जिस पे क्वेश्चन पूछा जा सकता है। इसमें क्वाड भी था और रशिया यूक्रेन वॉर भी था। Discuss its impact upon the nation of world with special reference to India. Exactly ऐसा ही क्वेश्चन मैंने बताया था कि इस टाइप का क्वेश्चन पूछा जा सकता है कि इस वॉर का वर्ल्ड पे क्या असर पड़ेगा with special reference to India, है ना। नेक्स्ट जो क्वेश्चन है कि it is generally alleged that ruling party misuses the constitutional institution for its vested interest. Do you agree with this view? Give argument in support of your answer. जैसे जो कॉन्स्टिट्यूशन इंस्टीट्यूशन है, जैसे कि आप सी बी आई का यूज किया जाता है या इन्फोर्समेंट डायरेक्टरेट का यूज किया जाता है रूलिंग पार्टी के द्वारा, या रूलिंग पार्टी का जनरली, उस पर आपको कमेंट करना है कि क्या ये सही है, है ना, आ, उसके सपोर्ट में आपको आर्गुमेंट भी देना है। तो ये थोड़ा एक अच्छा क्वेश्चन यहाँ पे दिख सकता है। तो this is all about section 1 and section 2। Section third में जैसा कि हम जानते हैं कि, आ, स्टैटिक से क्वेश्चन आता है और इस बार भी क्वेश्चन दिया गया है, स्टडी द फॉलोइंग टेबल, है ना, टेबल, अ, से दिया है question and answer the question given below. Table से क्वेश्चन है, है ना, ये भी, आ, आसान सा क्वेश्चन लग रहा है। उसके बाद पाई चार्ट से क्वेश्चन है, the following pie charts carefully and answer the question given below. Pie chart से क्वेश्चन है जो कि हर बार एक्सपेक्टेड होता है। ओके, आ, तो आप अगर प्रीवियस ईयर के सारे क्वेश्चन अगर कर लेते हैं, आ, स्टैटिस्टिक के, तो ये सारे क्वेश्चन आप सॉल्व कर सकते हैं, है ना। इसके बाद जो 14 नंबर का क्वेश्चन है वो, आ, वो भी आपका study the following graph, graph से है वो line graph carefully and answer the question below. ये लाइन ग्राफ से क्वेश्चन है और इस टाइप के क्वेश्चन पहले भी पूछा जा चुका है। तो प्रीवियस ईयर आप क्वेश्चन अगर करते हैं तो सारे क्वेश्चन आप बना सकते हैं। और ये बार डायग्राम से क्वेश्चन है, है ना, अ, 15 नंबर का, तो ये भी इस टाइप के क्वेश्चन भी पहले पूछे जा चुके हैं। तो क्वेश्चन, अ, मोर और लेस मॉडरेट ही था, है ना, पहले की तरह ही, अ, ये पूछा गया है। तो आपको प्रीवियस ईयर क्वेश्चन सॉल्व करने हैं, प्रैक्टिस करना है, करंट अफेयर्स को अपडेट रखना है और हिस्ट्री के लिए एनसीईआरटी, स्पेक्ट्रम और जो कल्चर का पार्ट है वो किसी भी एक बुक से, जैसे इम्तियाज़ अहमद की बुक है या फिर और भी कई तरह के, अ, कई सारे बुक्स हैं या नोट्स हैं जो अवेलेबल हैं, उससे आप इसको प्रिपेयर कर सकते हैं। Thank you.